Morphological identification of model arthropods. इस मॉड्यूल के अंदर हम स्पाइडर के सिल्क ग्लैंड के बारे में बात करेंगे। स्पाइडर एक नेचुरल प्रीडेटर है। ये अपने प्रे को कैप्चर करने के लिए एक तो अपने वैनम का इस्तेमाल करता है। वैनम का इस्तेमाल ये अपने प्रे को इमोबिलाइज करने के लिए करता है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या होता है कि ये अपने सिल्क के ज़रिए उस प्रे को ट्रैप करता है। अब बहुत सारे स्पाइडर्स ऐसे हैं जो अपने वेब का इस्तेमाल करते हैं और वो इंतज़ार करते हैं कि इनका जो स्टिकी वेब है उसके अंदर प्रे फंस जाए। अब इसके लिए बहुत सारे जो स्पाइडर्स हैं वो अपना जो वेब है उसको रात के वक्त बनाते हैं। रात के वक्त जब रोशनी नहीं होती, फ्लाइंग इंसेक्ट्स आसानी से उसके वेब के अंदर आ जाते हैं। लेकिन बहुत सारे जो स्पाइडर्स हैं वो एक्टिवली अपने प्रे को चेस करके और फिर उसको रैप करते हैं अपने सिल्क के अंदर। ये देखा गया है कि एक स्पाइडर अगर उसको खुराक की ज़रूरत नहीं है, वो भूखा नहीं है, लेकिन उसके पास प्रे अवेलेबल है, तो वो अपना जो प्रे है उसको अपने सिल्क के अंदर रैप कर लेता है और कई महीने तक ये प्रे उसके सिल्क के अंदर महफूज रहता है, क्योंकि जो इसका सिल्क है उसके अंदर ये प्रॉपर्टीज़ हैं कि वो बैक्टीरिया से, फंगस से प्रे को महफूज रखता है। तो इसी प्रॉपर्टी को देखते हुए रिसर्चर्स स्पाइडर का जो सिल्क है इसको एज एंटी माइक्रोबियल एजेंट के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। उसके अलावा ये जो सिल्क ग्लैंड है ये कहाँ पे मौजूद होता है? ये स्पाइडर के जो एब्डोमेन है उसके अंदर मौजूद होता है और इसका कनेक्शन स्पिनर्स के साथ होता है जहाँ से सिल्क की एक्सक्रीशन होती है। अब ये जो सिल्क है इसका इस्तेमाल स्पाइडर मुख्तलिफ मकासिद के लिए करते हैं। एक तो ये प्रे कैप्चरिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं, उसके अलावा फूड स्टोरेज के लिए इस्तेमाल करते हैं, उसके अलावा ट्रैवलिंग, और ख़ास तौर पर इसके अंदर ये देखा गया है कि जो स्पाइडर्स हैं ये बैलूनिंग के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं। बैलूनिंग क्या है? ये एक ऐसा फिनोमिना है जिसके ज़रिए सिल्क को इस्तेमाल करते हुए स्पाइडर्स सैकड़ों किलोमीटर का फासला तय कर लेते हैं। आमतौर पर स्पाइडर्स अपना जो सिल्क है वो हवा के अंदर लहराते हैं, जिसकी वजह से जो स्पाइडर है।
आहिस्ता आहिस्ता वो एयर करंट के साथ उड़ना शुरू हो जाता है और एक लंबा सा फासला ये हवा के ज़रिए अपना सिल्क इस्तेमाल करते हुए तय करते हैं। इसी तरीके से जो स्पाइडर्स हैं ये अपना सिल्क का इस्तेमाल करते हुए एक बिल्डिंग से दूसरी बिल्डिंग तक जा सकते हैं। जिस तरह के स्पाइडरमैन मूवी के अंदर आप लोगों ने देखा होगा कि किस तरीके से स्पाइडरमैन एक बिल्डिंग से दूसरी बिल्डिंग में आसानी से जा सकता है। बेसिकली इस मूवी के अंदर ये आइडिया स्पाइडर को देखकर लिया गया। अगर हम स्पाइडर्स की आइज़ के बारे में बात करें तो टैक्सोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से जो आई का करेक्टर है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे स्पाइडर्स ऐसे हैं जिनके अंदर जो आइज़ की तादाद है वो आठ है, लेकिन इसका जो नंबर है वो वेरी करता है। इसकी तादाद कुछ स्पीशीज़ के अंदर सिक्स होती है और बहुत कम स्पाइडर ऐसे हैं जिसमें इससे ज़्यादा वेरिएशन आती है। ज़्यादातर जो स्पाइडर्स हैं उनके अंदर स्पाइडर का नंबर आठ होता है। उसके बाद इस स्लाइड के अंदर हम देख सकते हैं कि जो स्पाइडर्स की आईज हैं उसकी जो अरेंजमेंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। मसलन इस स्लाइड के अंदर अगर हम देखें तो यहाँ पे आईज दो रोज के अंदर अरेंज हैं। ये एक फर्स्ट रो है और ये एक सेकंड रो है। तो यहाँ पे इसको हम एंटीरियर रो कहते हैं, इसको पोस्टीरियर रो कहते हैं। तो ये जो एंटीरियर रो है, एंटीरियर रो के अंदर ये जो सेंटर वाली दो आइज हैं इनको हम एंटीरियर मीडियन आइज कहते हैं और जो ये साइडों वाली दो आइज हैं इनको लेटरल आइज कहते हैं। इसी तरीके से जो पोस्टीरियर रो है, पोस्टीरियर रो के अंदर ये जो सेंटर में दो आइज हैं इसको हम पोस्टीरियर मीडियन आइज कहेंगे और इस रो के अंदर जो साइड वाली आइज हैं उनको पोस्टीरियर लेटरल आइज कहेंगे। तो ये जो आइज की अरेंजमेंट है ये मुख्तलिफ फैमिलीज़ के अंदर मुख्तलिफ होती है और इस करेक्टर को स्पाइडर की आइडेंटिफिकेशन के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। जैसा कि इस स्लाइड के अंदर आप देख सकते हैं कि तकरीबन 99% स्पाइडर्स ऐसे हैं जिसके अंदर जो आइस की तादाद है वो एट है, सिर्फ वन परसेंट ऐसी हैं जिसके अंदर सिक्स है। और जो स्पाइडर की एक फैमिली है ये भी देखा गया है कि एक फैमिली के अंदर ही स्पाइडर की आइस के अंदर वेरिएशन हो सकती है, लेकिन बहुत एक्सेप्शनल केसेस के अंदर।